जय श्री महाकाल, जय माता रानी की। आप सभी को माता रानी सुखी रखे और आपको हमेशा खुशहाल रखे। आपसे निवेदन करते हैं, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। इस चैनल हमारा नहीं, आपका सबका भी है। हमारे चैनल पर बहुत सी साधनाएं दे रखी हैं, आप उन साधनाओं को देखिएगा, उनमें सभी में मंत्र दे रखे हैं। बहुत सी सरल साधनाओं की विधियां दे रखी है जो घर पे भी कर सकते हैं और दूसरी जगहों पे भी कर सकते हैं। सरल से सरल जितने तरीके की साधनाएं होती हैं वो हम आपके लिए सुनते हैं और उन साधनाओं की विधि तैयार करके फिर आप तक पहुंचाते हैं। उनका कुछ अनुभव लेते हैं। हम पहले उनका प्रैक्टिकल करते हैं। कुछ एक दिन की प्रैक्टिकल होता है, कुछ का ज़्यादा दिन का होता है। तो ऐसे प्रैक्टिकल करके उन साधनाओं का, उन मंत्र का थोड़ा बहुत भी प्रैक्टिकल करके जब उसमें कुछ हलचल होती है, उसमें अनुभव होते हैं, कुछ सिद्धियों की प्राप्तियां तक ये हो जाती हैं, तब जाके वो साधनाएं हम उनका मंत्र है यूट्यूब पर डालते हैं। आज ऐसे ही हम आपको काम pishachini sadhna के बारे में बताएंगे। इनकी साधना एक ऐसी साधना है जिसका स्वरूप है जो अदृश्य तक ज़्यादातर रहता है। pishachini sadhna करने से जल्दी सिद्धि मिलती है। इनकी शक्तियाँ होती हैं, वो रात्रि में तो विचलन करती है, लेकिन इनकी सुबह के समय में, जैसे मान लीजिएगा पाँच बजे से पहले पहले या पाँच बजे के आसपास में भी ज़्यादा विचलन करती हैं। तो आपसे यही निवेदन करते हैं कि अगर कोई pishachini sadhna करते हैं तो उनके समय के बारे में भी ध्यान रखिएगा। ये अगर आप दिन में करते हैं तो दिन में नए साधक को आप दिन में इनकी सिद्धि नहीं मिलेगी। नए साधक है वो रात्रि में बारह बजे के समथिंग ये साधना शुरू करें और बारह से ढाई बजे के तीन साढ़े तीन बजे तक ये साधना करते रहें। ऐसे आपको काम pishachini का मंत्र बताएंगे और विधियां भी बताएंगे। आपको कुछ नहीं करना है, केवल भोग के लिए आपको सामान्य सामग्री है, मिष्टान है, ऐसी कुछ विशेष मीठा पदार्थ भी प्रयोग में ले सकते हैं। दीपक आप किसी भी घी का जला लीजिएगा। दीपक जला के आप धूप के लिए अगरबत्ती जला लीजिएगा।
और रात्रिकालीन में ये साधना कीजिएगा। रात्रिकालीन में जब भी साधना करते हैं तो आप इस साधना को पहले दिन में अनुभव करेंगे, अगर पहले में नहीं होता है तो दूसरे में होगा, नहीं तो तीसरे दिन में फिर आपको बहुत ज़्यादा अनुभव एक साथ होने सक होने शुरू हो जाएंगे। तो हम आपको ये बता देते हैं कि इस साधना को करने के लिए आप रात्रिकालीन ही समय ढूंढिए और रात्रिकालीन में ही कीजिएगा। सामान्य दीपक जला के आपको एकांतवास किसी कमरे में बैठना है जहाँ पे लोगों का आना जाना नहीं होता है और लोगों के संपर्क में उस समय नहीं आना है। दिन को आप आ सकते हैं, लेकिन इतना ज़्यादा भी आपको बोलचाल नहीं करना है कि आपकी ऊर्जा समाप्त हो जाती है। सब भी ऐसी शक्तियों की साधनाएं करते हैं, काम pishachini की हैं, ठीक है, ये काम pishachini, भोग pishachini, ये सब वही है। और एक और pishachini है जो पिंगला, ऐसी कुछ pishachini थी, एक बार मैंने साधना की थी पहले, तो वो भी इसी तरीके की शक्ति होती है जो सपने के माध्यम से सेक्स वगैरह करती है ज़्यादातर। ये शक्तियाँ होती हैं, जब आप सपने में होंगे तो सपने में आपका वीर्य निकल जाएगा। आप सपने में ऐसी एक किसी कन्या के साथ में, ऐसी लड़की के साथ में एक्टिविटीज़ कर रहे हैं, सेक्स कर रहे हैं कि आप आपकी श्रम सीमा है वो पार हो जाएगी और आप सेक्स करते करते आपका वीर्य निकल जाएगा। जब आपका वीर्य निकलेगा तो उसके बाद में आपकी आंखें खुलेगी, तब आप जानेंगे कि यार अपन तो सो रहे, कुछ कर रहे ही नहीं है। लेकिन जब आपको महसूस होगा कि हकीकत में वीर्य निकल गया है, ये हकीकत में होता है, लेकिन होता केवल सपना के माध्यम से है। ये शक्तियाँ होती है आदर्श तरीके का साधक का साथ भी देती है। ऐसा नहीं कि ये साधक का साथ नहीं देती है, साथ देती है। अगर आप इनसे आपका संपर्क नहीं है फिर भी आप इनसे आप प्रार्थना करेंगे कि हमारे आज कुछ ऐसे काम के लिए जा रहे हैं, हमारे एक कोई ऐसे काम है या फिर हमारे जो भी काम है उसके बारे में आप उनसे प्रार्थना करेंगे तो ये सपना के माध्यम से भी आपसे वार्तालाप करती है और आपको संपर्क करेगी, आपको कुछ बातें भी बताएगी, आपको कुछ नए रहस्य भी सपना के माध्यम से भी बताती है। ये साधनाएं हमारे अनुभव के तौर पर हमने पहले की हैं और हमने इसके बारे में अनुभव बहुत किए हैं। pishachini sadhna में मैंने सबसे ज़्यादा अनुभव किए हैं। सबसे ज़्यादा अगर मैं बात करूं कि अनुभव की, तो वो मेरे pishachini sadhna के बारे में भी है।
और ये pishachini साधनाओं के नाम से लोग डरते हैं, लेकिन इन साधनाओं से डरना नहीं चाहिए। ये साधना है अच्छी साधना है, मैं इनको अच्छी साधनाएं मानता हूँ, काफ़ी अच्छी साधनाएं मानता हूँ। और जब भी मेरा मन करता है कि बहुत सी साधनाएं ऐसी होती है जिनमें सफलताएं भी नहीं होती हैं, और तो तब मेरा मन करता है कि यार क्यों ना pishachini sadhna ही की जाए वापस दूसरी कोई और। मतलब ये इतनी अच्छी मुझे लगती है साधनाएं, बहुत अच्छी लगती है। मेरे अगर ज़िंदगी की बात करें, मेरी साधनाओं के सफ़र की बात करें, तो सबसे पहला अनुभव भी मुझे pishachini sadhna से ही हुआ था। pishachini साधनाएं बहुत अच्छी साधनाएं हैं। आप इन साधनाओं को अगर बुरा मानते हैं तो गलत बात है, मैं आपको बुरा मानता हूँ। ये बुरी साधनाएं नहीं है, अच्छी साधनाएं। मेरे अनुभव के तौर पर काफ़ी अच्छी साधनाएं हैं ये। आप इन साधनाओं को कीजिएगा, जब आप करेंगे तब पता चलेगा। बिना किए केवल नाम से डरते हो यार, नाम से मत डरो, ये तो बहुत ही अच्छी साधना है, बहुत ही सहयोगी साधना है, सहयोग करती है साधक का खूब। तो ऐसी साधनाओं से नहीं डरना चाहिए आपको, और ये साधनाएं आपको करनी चाहिए। मैं तो विशेष कर कहता हूँ कि बहुत सी बड़ी साधनाएं होती है, दैवीय शक्तियों की साधनाएं होती है, उनमें बरसों बीत जाते हैं, महीनों बरसों बीत जाते हैं, कोई सिद्धि नहीं होती है। केवल एक मन की आत्मा की शांति के लिए कहते हैं कि यार वहाँ प्रार्थना की थी, वहाँ नारियल किया था तो अपना काम हो गया। यार ऐसा नहीं होता है। लेकिन इन साधनाओं की आप साधना करके देखिए, इन शक्तियों की साधना करके देखिएगा, ये साधनाएं बहुत ही अच्छे तरीके की साधना है। इनका काम भी जल्दी करती है, ये अपनी प्रार्थना भी जल्दी सुनती है, और अपनी चिंतन भाव होता है वो इनसे जुड़ा हुआ होना चाहिए। मैं इनको बहुत अच्छे तरीके से साधनाओं के क्षेत्र में है तो मैं बहुत ही अच्छे तरीके से इनको मानता हूँ। और ये भी मैं इनसे सोचता हूँ कि यार ये तो बहुत अच्छी साधना है, ये काम भी बहुत अच्छे तरीके से इनसे हो जाता है। थोड़ा कभी कभार वक्त लगता है, क्योंकि ये कोई शक्तियाँ होती है तो उनसे ज़्यादा आगे शक्ति होती है, आगे वाली वो भी हो सकता है इनसे ज़्यादा पावरफुल है, तो उनको उनसे मनाने में, उनकी कुछ एक्टिविटीज़ करने में भी तो समय लगता है। अगर इनकी साधनाएं करते हैं तो आपको अनुभव जल्दी होंगे और सिद्धियां भी जल्दी होगी। इनकी बात करते हैं, काम pishachini मंत्र की बात करते हैं तो आप मंत्र सुन लीजिएगा।
ये आपको विधि रात्रिकालीन में ही करनी है। आपको केवल जप करना है और धूप के लिए अगरबत्ती और दीपक जलाना है, बाकी कुछ नहीं करना है। आपको घी का दीपक जलाना है। आपको कुछ दूसरा कोई भी पदार्थ ना मिले तो कोई बात नहीं। और जिस भी कमरे में करते हैं, जिस भी जगह पर करते हैं, वहाँ पे कोई भी लाइट की रोशनी नहीं करनी है, केवल दीपक की रोशनी ही होनी चाहिए और उसी रोशनी में बैठ के ये साधना करनी है। मंत्र सुन लीजिएगा। होम सी रीम काम pishachini फट स्वाहा। इसमें ओम नहीं लगा है। कोई भी शक्ति में ओम लगाते हैं तो वो शक्तियों का उनका अलग अलग विधान होता है। उनके मैं कहीं आपको आगे बताऊंगा कि ओम का क्या रहस्य है। तो मैंने इस मंत्र में ओम का प्रयोग नहीं किया है, आप करके देखिएगा। ये बहुत उग्र मंत्र है। आप जप करेंगे तो आपको महसूस होगा। अगर हमारे सानिध्य में कोई करना चाहते हैं तो भी अच्छी बात है, आप कीजिएगा। जय श्री महाकाल, जय माता रानी की।